नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विजय विद्रोही। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया और अगले सात आठ मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। तो केरल के पलक्कड़ में RSS की सालाना बैठक शुरू हो चुकी है और पलक्कड़ से करीब ढाई पौने तीन हजार किलोमीटर दूर delhi में amitshah और narendramodi की धड़कनें बढ़ गई हैं। जेपी नड्डा भी बढ़ी हुई धड़कनों के साथ इस बैठक में शामिल हो रहे हैं। माना जा रहा है कि अगले तीन दिन यानी अगले बहत्तर घंटे modi और amitshah पर बहुत भारी पड़ने वाले हैं। खासतौर से modi पर क्या शिकंजा कस दिया जाएगा या modi ने जो संगठन पर, bjp पर शिकंजा कसा हुआ है, उसको, उस शिकंजे को RSS दूर कर देगा। कुल मिलाकर मैसेज ये जा रहा है कि modi को सिर्फ अपने पद की चिंता है, सत्ता की चिंता है, लेकिन RSS को bjp की चिंता है। RSS को लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि modi जब प्रधानमंत्री पद से हटें तो इतना कूड़ा करकट bjp में हो जाए कि उसको संभालना मुश्किल हो जाए। RSS को लगता है कि bjp रहेगी तो सत्ता में आएगी या नहीं आएगी, लेकिन अगर bjp ही नहीं रहेगी तो फिर सत्ता में कौन आएगा। और bjp का सत्ता में आना संघ के एजेंडा को आगे बढ़ाने के लिए बहुत जरूरी है। अभी भी कुछ काम बाकी है, धारा तीन सौ सत्तर, ट्रिपल तलाक, ये सब खत्म हुआ है, राम मंदिर का भी निर्माण हुआ है, लेकिन यूनिफॉर्म सिविल कोड जिसको प्रधानमंत्री सेकुलर सिविल कोड की संज्ञा दे रहे हैं वो लागू करना, फिर सीएए पर अमल जोर शोर से करना, एनआरसी की बात करना, और फिर अंत में तो जो अंतिम ध्येय है कि संविधान बदल दो और कुल मिलाकर ये कहा जा रहा है कि हिंदू राष्ट्र घोषित कर दो। ये तमाम चीजें हैं, बहस का मुद्दा है, लेकिन ये बहुत दूर की बातें हैं। फिलहाल तो तीन चार बातें हैं जिस पर संघ गौर करना चाहता है और उस पर अपना ठप्पा लगा देना चाहता है, अपनी मुहर लगा देना चाहता है। एक संघ वाकई में अगले तीन दिन में इस बात को सीरियस मंथन करना चाहता है कि आखिर bjp की तीन सौ तीन से घटकर सीटें दो सौ चालीस क्यों हो गई? क्या modi का चेहरा नहीं चला? क्या modi पर ओवर डिपेंडेंस खतरनाक साबित हो रही है? क्या modi का मैं modi, मैं, मुझको, मेरा, modi की गारंटी, modi का विश्वास, modi का सब कुछ, ये पार्टी से बड़ा नेता का हो जाना, क्या ये एक नुकसानदायक साबित हुआ? क्या दस साल में फटीग फैक्टर हो गया है? लोग ऊब गए हैं एक चेहरा देखकर, एक ही सरकार देखकर, एक जैसे मंत्री, एक जैसे मंत्रालयों का काम देखते देखते, और कुछ नया चाहते हैं।
और ऐसे में संघ विकल्प के रूप में क्या कुछ चीजें ढूंढ रहा है कि कल को प्रधानमंत्री के रूप में किसको सामने रखा जाए और किसको कुर्सी पर बैठाया जाए। जैसा कुछ लोग कह रहे हैं कि 2025 में 17 सितंबर को modi के 75 साल जिंदगी के पूरे हो जाएँगे, तो क्या एक मार्गदर्शक मंडल में भेजा जाएगा? कुछ लोग कह रहे हैं मार्गदर्शक मंडल में क्यों भेजा जाएगा, अगर संघ की नज़र में 10 साल में bjp का कबाड़ा किया है modi ने, कुछ लोगों के अनुसार आर्थिक स्थितियों का, आर्थिक नीतियों का कबाड़ा किया है, तो उससे मार्गदर्शन लेने की क्या जरूरत है? वो तो फिर केदारनाथ जाएँ या कन्याकुमारी जाएँ, वहां ध्यान मुद्रा में चले जाएँ। खैर, बड़ा सवाल यह है कि संघ को लगता है कि उड़ीसा में bjp और संघ का कार्यकर्ता साथ आया, सफलता मिली, delhi में साथ आया, सफलता मिली, मध्य प्रदेश में साथ आया, बम्पर सफलता मिली, लेकिन बाकी जगह साथ नहीं आया। बाकी जगह संघ का कार्यकर्ता, bjp का कार्यकर्ता थोड़ा सा आपस में ऊपर नीचे ऊप चूक की स्थिति में रहा, जिससे राजस्थान में 11 सीटें हार गए। सबसे ज्यादा नुकसान तो उत्तर प्रदेश में हुआ, जहां सीटों की संख्या आधी रह गई। तो इसका वजह क्या है? <clears throat> इसका अंतिम समाधान यानी संघ के हाथ में सरकार के बड़े फैसलों की भी नकेल रहे। जैसे एनडीए की सरकार है तो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाने की बात चलती है गठबंधन सरकार में। संघ चाहता है कि संघ और सत्ता के बीच में कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बन जाए, यानी इस तरह की अगर जो फैसले bjp करती है, आला कमान करता है, क्योंकि संगठन और सत्ता में कोई फर्क नहीं है। modi प्रधानमंत्री भी हैं, amitshah गृह मंत्री भी हैं, लेकिन संगठन पर भी पूरा दबदबा है उनका। जेपी नड्डा की कोई सियासी औकात उस रूप में दिखती नहीं है। वैसे भी एक्सटेंशन पर चल रहे हैं, वैसे भी नए अध्यक्ष की तलाश हो रही है जो संघ का आदमी रहेगा, modi की से नहीं चलने वाली। पहले क्या होता था कि सत्ता bjp पार्टी है वो सूचित कर देती थी कि इसको हम बना रहे हैं, for your information only, F Y I. लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा, आपको सूचित नहीं करना पड़ेगा, संघ सूचित करेगा कि इसको हम बन, हमने तय किया है, इसको आप नए अध्यक्ष की शपथ दिलवा दें। तो वो नया अध्यक्ष कौन होगा? bjp modi के साथ पटरी बैठेगी नहीं बैठेगी? स्वाभाविक तौर पर जो संघ का अध्यक्ष होगा वो संघ की रुचि, संघ के हित, उनका ज्यादा ध्यान रखेगा। एक और बात है कि संघ को लग रहा है कि जम्मू कश्मीर हरियाणा में bjp की स्थिति खराब है, तो कैंडिडेट बदले जाने की जरूरत है।
विधायकों को रिपीट नहीं किया जाए, संघ का कार्यकर्ता पूरे जोर शोर से लगे, इसीलिए क्या राम माधव को भी भेजा गया या अरुण कुमार को हरियाणा का प्रभारी बनाकर भेजा गया है। लेकिन जो वॉशिंग मशीन वाली स्थिति बन गई उसको लेकर भी संघ सहमत नहीं है कि कोई भी भ्रष्टाचारी है जिस पर ईडी, सीबीआई ये सब पहले जांच, जांच एजेंसियों को पीछे लगा दो, उसके बाद अपनी पार्टी में शामिल कर दो और अपनी संख्या बढ़ा दो। ये फिर विचारधारा के साथ समझौता है, मूल विचारधारा के साथ समझौता है। bjp ने जो उम्मीदवार चुनाव मैदान में उतारे थे साढ़े चार सौ के आसपास, उसमें से 116 के आसपास शायद है जो दूसरी पार्टियों से आए हुए थे। 240 जो loksabha के सदस्य bjp के जीत कर आए हैं, उसमें भी कुछ लोगों के अनुसार 60-65 दूसरी पार्टियों से आए हुए हैं, मूल रूप से वो bjp के नहीं है। अभी हाल ही में हमने देखा बिट्टू congress से आए, loksabha चुनाव आए, हारे, राज्यसभा के जरिए राज्यसभा भी भेज दिया और मंत्री पद पहले ही दे दिया गया। किरण चौधरी हरियाणा में, delhi बार काउंसिल के अध्यक्ष राज्यसभा में, ऐसे बहुत सारे नाम सामने आ रहे हैं। तो संघ इस बात से भी सहमत लगता नहीं है। तो Mohan Bhagwat ने जो पिछले दिनों दो चार बयान दिए थे, उस कसौटी पर क्या प्रधानमंत्री narendramodi को कसा जाएगा अगले तीन दिन? क्योंकि उनका कहना था अहंकार नहीं होना चाहिए, बायोलॉजिकल ही होना चाहिए, सुपरमैन, गॉड, सुपर गॉड, भगवान, ये सब नहीं होना चाहिए। फिर उन्होंने ये भी कहा था कि प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, विपक्ष को विपक्ष नहीं कहना चाहिए, प्रतिपक्ष कहना चाहिए, और एक ही आदमी का बहुत ज़्यादा होल्ड नहीं होना चाहिए और लगातार होल्ड नहीं होना चाहिए। अभी रुचिर शर्मा की एक किताब आ रही है इकोनॉमिक्स टॉपिक्स पर, उनका भी ये कहना था कि दुनिया में पहली बार कोई जीत कर आता है तो बड़े उत्साह से काम करता है, दूसरी बार जीतता है तो भी उत्साह रहता है, लेकिन तीसरी बार जीत के बाद रिटर्निंग जो होता है, परफॉर्मेंस में जो आपको रिटर्न मिलता है वो कम होता जाता है, ऊब भी पैदा होती है, नया भी नहीं होता, नई योजनाएं भी नहीं होती। फिर लोग नई योजनाओं पर गौर करने से पहले पिछले दस साल का हिसाब मांगना शुरू करते हैं, और अगर आपके हिसाब के मामले में आप फिसड्डी हैं तो फिर आप क्या हासिल कर पाएंगे। महाराष्ट्र संघ के लिए चिंता का विषय है, झारखंड संघ, संघ के लिए चिंता का विषय है। तो ये तमाम मुद्दे हैं जिन पर चर्चा होनी है और इसमें उभर कर क्या आता है ये देखना दिलचस्प रहेगा। जेपी नड्डा, दिलचस्प बात है कि bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में शामिल हैं, जिन्होंने loksabha चुनाव के आखिरी दो एक चरण से पहले ये विवादास्पद बयान दिया था कि अब हम सक्षम हो गए हैं, अब संघ की हमें उतनी जरूरत नहीं रह गई है। तो संघ बताना चाहता है कि आपको संघ की शरण, शरण में आना ही होगा, आपका और कोई गुजारा नहीं है। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।